नमस्कार किसान साथियों, बात करते हैं इंदौर मंडी की अपडेट और रिपोर्ट के बारे में। दोस्तों, दिनांक की बात करें तो 15 अक्टूबर 2021 हो चुका है और 15 अक्टूबर 2021 की जो अपडेट है, रिपोर्ट है, वो क्या देखने को मिल रही है। क्योंकि किसान साथियों, माहौल में परसों से लेकर परसों और कल लगभग चार से लेकर पाँच सौ रुपये की जो मंडी है वो डेली डेली डाउन होती हुई नज़र आ रही है। तो आज का जो माहौल है वो कैसा देखने को मिलेगा, तो चलिए जान लेते हैं। अभी तक की और आवक की अपडेट और आवक की जो रिपोर्ट है वो कैसी देखने को मिली हुई है पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस की, तो चलिए जान लेते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सारी सटीक जानकारी और सटीक अपडेट के साथ बताऊँगा। किसान साथियों, सभी प्यारे किसान भाइयों को हैप्पी दशहरा की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए किसान साथियों जान लेते हैं। अगर आपने चैनल को ही सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं आवक के बारे में। अगर आवक के बारे में बात करें तो आज के दिन इंदौर मंडी में जो आवक है वो किसान साथियों साठ से लेकर पैंसठ हज़ार कट्टे के बीच में देखने को मिली है। आवक कहीं ना कहीं कल परसों जैसे ही आवक देखने को मिली हुई है। कहीं ना कहीं किसान साथियों कल भी चार पाँच सौ रुपये डाउन मंडी देखने को मिली हुई थी और परसों की अगर बात करें तो परसों भी चार पाँच सौ रुपये जो मंडी है डाउन होती हुई नज़र आई थी। लेकिन किसान साथियों आज की अगर बात करें तो आज के जो माहौल है वो कहीं ना कहीं किसान साथियों तेज़ी आने की लगभग लगभग कल जैसी मंडी के ज़्यादा चांस नज़र आ रहे हैं। मतलब अगर आज के भाव की बात करें तो कहीं ना कहीं किसान साथियों भाव है वो कहीं ना कहीं रुका हुआ एक तरह से सामान्य तौर पर दिखता हुआ जो भाव है वो ज़्यादा नज़र आ रहा है। तो ऐसे में दोस्तों मैं आपको बता दूं आने वाले समय में ज़्यादा उछाल आने की संभावना है, लेकिन वर्तमान समय जो अभी समय चल रहा है अभी समय मंडियों में हल्की सी जो गिरावट देखने को मिल रही है, मायूसी सी हल्की सी देखने को मिल रही है। अगर बात करें नीलामी रिपोर्ट की तो नीलामी रिपोर्ट लगभग लगभग किसान साथियों ग्यारह बजे से आएगी, तो उसकी अपडेट मैं आपको तभी दूंगा जैसे ही नीलामी रिपोर्ट आएगी, मैं सबसे पहले अपडेट आपको बताऊंगा।